Hello my dear friends, welcome to the class. प्यारे दोस्तों, आज की क्लास में हम स्टैटिक जीके के अंतर्गत भारत के राष्ट्रीय प्रतीक से संबंधी 20 महत्वपूर्ण प्रतीकों का अध्ययन करेंगे, जिसमें आपके सामने पहला टॉपिक दिख रहा है भारत का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा। इसी से शुरुआत करते हैं। दोस्तों, इसमें से कई सारे ऐसे पॉइंट बनेंगे जो आपके एग्ज़ाम में पूछेगा। देखने में तो बहुत इजी लगता है कि हमको तो सारी चीज़ें पता है, राष्ट्रीय प्रतीक में से राष्ट्रीय ध्वज क्या है, राष्ट्रीय पशु क्या है, राष्ट्रीय पक्षी क्या है, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जहां जिसको हम मिस कर जाते हैं और अक्सर वही पॉइंट्स एग्ज़ाम में पूछ लेता है, जो सरल होते हुए भी हमारा गलत हो जाता है। तो इसलिए आज की क्लास 10 से 15 मिनट की क्लास होनी है, 20 मिनट की क्लास होनी है, जिसको आपको अंतिम तक ज़रूर देखना है। शायद इसमें से कुछ पॉइंट्स आपके लिए महत्वपूर्ण बन जाए। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों। पहला है भारत का राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा। दोस्तों, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे को अपनाया था, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। आगे बढ़ते हैं। तिरंगे में समान अनुपात में केसरिया, सफ़ेद और हरे रंग की क्षैतिज पट्टियाँ होती हैं, इसलिए भारत के राष्ट्रीय ध्वज तो, ध्वज को तिरंगा कहा जाता है। और जानते हैं दोस्तों, ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्रमशः दो अनुपाते तीन होता है। ये महत्वपूर्ण आपके लिए है। जो ध्वज की लंबाई और चौड़ाई है, तो चौड़ाई दो और लंबाई तीन है, तो ठीक है ना। इसमें दो पॉइंट्स आपके लिए बनते हैं दोस्तों। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे को अपनाया था। इसका अनुपात क्या है? दो अनुपाते तीन है। थोड़ा सा और इसी भी बात कर लेते हैं दोस्तों। इसमें सफ़ेद रंग की पट्टी के बीच गहरे नीले रंग का चक्र बना होता है और इसमें 24 तीलियां बनी होती हैं। क्या आप जानते हैं कि यह चक्र सारनाथ में स्थित अशोक स्तंभ से लिया गया है? तिरंगे में केसरिया रंग त्याग और बलिदान, सफ़ेद रंग सत्य, शांति और पवित्रता का, और हरा रंग देश की समृद्धि का प्रतीक है। चलिए अगले पॉइंट पर आते हैं दोस्तों। दूसरा है भारत का राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है दोस्तों? अशोक स्तंभ है। इस पर दो पंक्तियां हैं। अशोक स्तंभ भारत का राष्ट्रीय चिन्ह। अशोक स्तंभ मौर्य साम्राज्य के सम्राट अशोक द्वारा सारनाथ में बनाए गए स्तंभ से लिया गया है। 26 जनवरी 1950 में इसे अंगीकृत किया गया था, जब भारत गणराज्य बना। अशोक के स्तंभ शिखर पर देवनागरी लिपि में सत्यमेव जयते लिखा है। सत्यमेव जयते का अर्थ होता है दोस्तों, सच्चाई एकमात्र जीत है, जो मुंडकोपनिषद, मुंडकोपनिषद जो कि एक पवित्र हिंदू वेद का भाग है, से लिया गया है। तो इसमें महत्वपूर्ण पॉइंट क्या है दोस्तों?
पहला है भारत का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? अशोक स्तंभ है। अशोक स्तंभ कहाँ से लिया गया है? सारनाथ में सम्राट अशोक के द्वारा बनाए गए स्तंभ से लिया गया है। इसको कब अपनाया गया दोस्तों? तो 26 जनवरी 1950 को इसको अपनाया गया था। इसमें जो देवनागरी लिपि में शब्द लिखे हैं सत्यमेव जयते, इसका अर्थ है सच्चाई एकमात्र जीत। यह मुंडकोपनिषद जो कि हिंदू धर्म का एक पवित्र वेद का एक भाग है, वहाँ से लिया गया है। चलिए थोड़ा सा और बात कर लें इसमें दोस्तों। इस स्तंभ के शिखर पर चार शेर खड़े हैं जिनका पिछला हिस्सा खंभे से जुड़ा हुआ है। संरचना के सामने इसमें धर्म चक्र, इसका अर्थ होता है कानून का पहिया, भी बना है। भारत का प्रतीक शक्ति, हिम्मत, गर्व और विश्वास को प्रदर्शित करता है। ये भारत का प्रतीक। आगे बढ़ते हैं। पहिए के हर एक तरफ एक अश्व और बैल बना हुआ है। अति महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। पहिए के हर एक तरफ दोनों साइड में जो चक्र बना है उस चक्र के दोनों साइड में अश्व और बैल अर्थात घोड़ा और बैल बना हुआ है और इनके उपयोग को नियंत्रित और प्रतिबंधित करने का कार्य राज्य प्रतीक की भारतीय धारा 2005 के तहत किया जाता है। किसके तहत दोस्तों? अपने देश की जो भारतीय संविधान की धारा 2005 के तहत किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, चलिए भारत का राष्ट्रीय गान जनगण मन संबंधी बात कर लेते हैं। भारत का राष्ट्रीय गान क्या है? राष्ट्रीय गान और राष्ट्रीय राष्ट्रीय गीत में अंतर है दोस्तों। राष्ट्रीय गान हमारा कौन सा है? जनगण मन। राष्ट्रीय गीत कौन सा है? हम्म वंदे मातरम। वेरी गुड। चलिए बढ़ते हैं इसी में। तो भारत का राष्ट्रीय गान जनगण मन संबंधी बात कर लें दोस्तों। 24 जनवरी 1950 में संवैधानिक सभा द्वारा भारत के राष्ट्रगान जनगण मन को आधिकारिक रूप से अंगीकृत किया गया था और रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा ये गान लिखा गया था। इसे पहली बार 27 दिसंबर 1911, याद रखिएगा 27 दिसंबर 1911 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता सत्र में गाया गया था। संपूर्ण गीत या गान को गाने में लगभग बावन सेकंड का समय लगता है। हालाँकि इसका जो लघु संस्करण है अर्थात पहली और अंतिम पंक्ति है को पूरा करने में केवल 20 सेकंड का समय लगता है। महत्वपूर्ण प्रश्न क्या बनते हैं दोस्तों इसमें? इसे 24 जनवरी 1950 को संवैधानिक सभा द्वारा भारत के राष्ट्रगान जनगण मन को आधिकारिक रूप से अंगीकृत कर लिया गया था। दूसरा प्रश्न क्या बनता है? इसको लिखे कौन है? रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने इसको लिखा है। इसको पहली बार कब गाया गया था दोस्तों? तो 27 दिसंबर 1911 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता सत्र में इसे पहली बार गाया गया था। इसे गाने में दोस्तों 22 सेकंड का समय लगता है। आगे बढ़ते हैं। भारत का राष्ट्रगान ये क्या है? भारत का राष्ट्रगान, ये सामने लिखा हुआ है, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है ना। पढ़ने, अगर हम लोग पढ़ने बैठेंगे तो जो बच्चे बैठ करके वीडियो देख रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, खड़े होकर के देश के सम्मान के लिए गाना पड़ेगा, इसे इसे आप लोग अपने से पढ़ सकते हैं। हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला पॉइंट हमारा है, चौथा है, भारत का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार कौन सा है दोस्तों? भारत रत्न। फिर से एक बार बोल रहा हूँ, भारत का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार क्या है? भारत रत्न है दोस्तों। इस पर दो पंक्तियाँ देख लेते हैं। ये भारत का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार और सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। भारत रत्न असाधारण कार्य करने वाले व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है। इसमें विज्ञान, कला, साहित्य, खेल और सार्वजनिक सेवा के क्षेत्र में सम्मानित होते हैं। इस पुरस्कार की शुरुआत 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी द्वारा की गई थी। अति महत्वपूर्ण लाइन है दोस्तों, 2 जनवरी 1950 को, उन्नीस सौ चौवन को, 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को भारत के तत्कालीन राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी द्वारा दी गई थी। जो इस पुरस्कार को प्राप्त करता है उसे मेडल दिया जाता है। तो इससे संबंधित प्रश्न क्या बन सकते हैं दोस्तों? इससे संबंधित प्रश्न बन सकता है, ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? ये विज्ञान, कला, साहित्य, खेल और सार्वजनिक सेवा के क्षेत्र में दिया जाता है। और इसकी शुरुआत कब से हुई दोस्तों? 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन से इसकी शुरुआत हुई थी। अगला प्रश्न है या अगला पॉइंट है पांचवा नंबर का, भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम है। क्या है भारत का राष्ट्रगीत? क्या है? वंदे मातरम है। इस पर बात करते हैं दोस्तों। 1950 में वास्तविक वंदे मातरम के शुरुआत के दो छंद को आधिकारिक रूप से भारत के राष्ट्रगीत के रूप में अंगीकृत किया गया था। वास्तविक वंदे मातरम में छह छंद हैं। इसको बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा बंगाली और संस्कृत में अठारह सौ बयासी में लिखा गया था। क्या अठारह सौ बयासी में किसके द्वारा लिखा गया था? बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा। और उनके अपने उपन्यास आनंद मठ में लिखा गया था। कहाँ पर लिखा गया था? उनका जो अपना उपन्यास है बंकिम चंद्र चटर्जी जी का आनंद मठ, उसमें ये वंदे मातरम गीत लिखा गया था। और इस गीत को उन्होंने चिनसुरा में लिखा था। इसे पहली बार सन अठारह सौ छियानवे, अठारह सौ छियानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के राजनीतिक संदर्भ में रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा गाया गया था। देखिए महत्वपूर्ण पंक्तियाँ इसमें क्या है दोस्तों, तो इसमें महत्वपूर्ण पंक्तियाँ ये हैं। 1950 में इसको स्वीकार किया गया था और इसमें जो है छः छंद हैं। इसके शुरुआत के दो छंद 1950 में अंगीकृत किए गए थे और इसे लिखने वाले हैं बंकिम चंद्र चटर्जी। और इन्होंने इस, इसको कहाँ पर लिखा था? उन्नीस सौ बयासी में अपने उपन्यास आनंद मठ में इसको लिखा था, यहीं से इसको लिया गया था। ये बंगाली और संस्कृत में लिखा हुआ था। और दोस्तों इसमें क्या बात कर लेते हैं, आ, पहली बार सन उन्नीस सौ में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के राजनीतिक संदर्भ में रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा इसको गाया गया था। चलिए सिक्स नंबर का पॉइंट है, भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? सबको पता है, बाघ है। बस हमें यही लाइनें पता है, बाकी इसके अंदर की क्या पंक्तियां हैं, इसके पीछे का दो पंक्ति पूछ लेता है या फिर इसके पीछे का कोई एक टॉपिक या कोई एक पॉइंट पूछ लेता है जिसमें हम नहीं बता पाते हैं, मिस कर जाते हैं, हमारा एक दो नंबर का लॉस होता है। इसलिए हमने सोचा कि क्यों ना जो हमारे भारत के राष्ट्रीय प्रतीक हैं, महत्वपूर्ण ट्वेंटी हैं, इसको हम थोड़ा डिटेल में बात कर लेते हैं दस से पंद्रह मिनट में। चलिए, तो आपका सिक्स नंबर का पॉइंट है, भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है। तो भारत के राष्ट्रीय पशु के रूप में बाघ, जिसे हम रॉयल बंगाल टाइगर भी कहते हैं, को अप्रैल 1973 में घोषित किया गया था। याद रखिएगा, भारत का जो राष्ट्रीय पशु बाघ है उसको कब घोषित किया गया था? अप्रैल 1973 में घोषित किया गया था। और इसके शरीर पर चमकदार पीली पट्टी होती है। ये बड़े आराम से वायुशिफ के जंगलों में दौड़ सकता है और अत्यंत शक्तिशाली, मजबूती और भारत के गर्व का प्रतीक है। बाघों की अधिकतम उम्र लगभग 20 साल होती है। तेज फुर्ती और शक्ति के कारण बाघ को भारत का राष्ट्रीय पशु माना गया है। और इसका जंतु वैज्ञानिक नाम दोस्तों पैंथेरा टाइग्रिस है। याद रखिएगा, बाघ का वैज्ञानिक नाम जो है, जंतु वैज्ञानिक नाम पैंथेरा टाइग्रिस है। तो दोस्तों इससे क्या पॉइंट बन सकते हैं? इसका पॉइंट बन सकता है कि भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है, सबको पता है, लेकिन यह कब भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ कब घोषित किया गया था? अप्रैल 1973 में घोषित किया गया था दोस्तों। यह किसका प्रतीक है? यह अत्यंत शक्तिशाली, मज-, मजबूती और भारत के गर्व का प्रतीक है। इसकी उम्र 20 वर्ष की होती है। चलिए सेवन नंबर का पॉइंट है, भारत का राष्ट्रीय फूल क्या है? सबको पता है, कमल है। तो भारत का राष्ट्रीय फूल क्या है? कमल है। इस पर देखते हैं भारत का वैज्ञानिक नाम दोस्तों लिम्बिको, नीलिम्बो न्यूसीफेरा। याद रखिएगा ये इंग्लिश वर्ड है, नीलिम्बो न्यूसीफेरा। हालांकि ये सब एग्जाम में नहीं पूछेगा, फिर भी जानने वाली चीज़ें हैं। हाँ, नीलिम्बो न्यूसीफेरा है इसका वैज्ञानिक नाम। इसे भारत के राष्ट्रीय फूल के रूप में अंगीकृत किया गया है। यह फूल भारत के पारंपरिक मूल्यों और सांस्कृतिक गर्व को प्रदर्शित करता है। ये उर्वरता, ज्ञान, समृद्धि, सम्मान, लंबी आयु, अच्छी किस्मत, दिल और दिमाग की सुंदरता को भी दिखाता है। इसका प्रयोग देश भर में धार्मिक अनुष्ठानों आदि के लिए भी किया जाता है दोस्तों। अगला पॉइंट है, आठवां नंबर है, भारत का राष्ट्रीय फल आम है ना? हाँ, फलों का राजा आम। तो भारत का राष्ट्रीय फल क्या है दोस्तों? आम है। आम का वैज्ञानिक नाम मैंग, मैंजीफेरा इंडिका या मैंगोफेरा इंडिका भी लोग कहते हैं। मैंजीफेरा इंडिका इसका वैज्ञानिक नाम है। इसको सभी फलों में राजा का दर्जा प्राप्त है और यह भारत के राष्ट्रीय फल के रूप में दोस्तों अंगीकृत किया गया है। नाइन नंबर का पॉइंट है, भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? सबको पता है, मोर है। तो भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है। दोस्तों, भारतीय मोर को भारत के राष्ट्रीय पक्षी के तौर पर अंगीकृत किया गया है। ये पक्षी एकता के सजीव रंगों और भारतीय संस्कृति को प्रदर्शित करता है। ये सुंदरता, गर्व और पवित्रता को भी दिखाता है। भारतीय वन्य जीव सुरक्षा की धारा 1973 के तहत संसदीय आदेश पर सुरक्षा प्रदान की गई है। याद रखिएगा, धारा 1972 के तहत संसदीय आदेश पर सुरक्षा प्रदान की गई है। हिंदू धर्म में इसे भगवान गरुड़ का वाहन माना माना जाता है और ईसाइयों ने इस, ईसाइयों के लिए ये पुनर्जागरण का भी प्रतीक है। आगे बढ़ते हैं, दस नंबर का पॉइंट है दोस्तों, भारत का राष्ट्रीय खेल है। क्या है? हॉकी है। भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? हॉकी है। हाँ, बहुत से लोगों को यही मालूम हो, cricket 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 हावी हो गया ना दिमाग में। याद रखिएगा, हॉकी, मेजर ध्यानचंद्र। तो भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है। हॉकी को भारत का राष्ट्रीय खेल तब से माना जाता है दोस्तों जब से भारत ने ओलंपिक में हॉकी के खेल में लगातार छः स्वर्ण पदक जीते थे। आगे बढ़ते हैं, भारत का राष्ट्रीय जलचर क्या है? डॉल्फिन। डॉल्फिन। तो भारत का राष्ट्रीय जलचर डॉल्फिन की बात कर लेते हैं दोस्तों। तो गंगा की डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलचर पशु के रूप में अंगीकृत किया गया है। यह पावन गंगा की शुद्धता को प्रदर्शित करती है क्योंकि यह केवल साफ और शुद्ध पानी में ही जिंदा रहती है। इन्हें दुनिया के सबसे पुराने जीवों में से एक माना जाता है। इनको सुरक्षित करने के लिए अभयारण्य क्षेत्र संरक्षण कार्य भी शुरू हो चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों।